नमस्कार आप देख रहे हैं देश्वा न्यूज और मैं हूँ आपके साथ दक्षा प्रिया 20 ओक्टोबर पटना का खुसरुपूर और यहां का रेलवे स्टेशन देश्वा न्यूज की वज़ए से कलंकित होने से बच गया देश्वा टीम की मुहीम रंग लाई और एक दादा जी की जान बच गई इस बुज़ूर को देखिए और इनके गोद में इस मासूम को देखिए कितने चैन की नीन ले रहा है मानो इन्हें जन से ही ये जानता हो इनके बाहों में खुद को कितना सुरक्षत महसूस कर रहा है बेफिक्र, निडर, निर्भै होकर राहत की सास ले रहा है पर ये राहत इस उग्र भीड को रास नहीं आई तभी तो भीडवे शामिल लोग इस वुज़ूर की जान लेने पर आमादा है जिस बाहों में बच्चा अपने आपको सुरक्षत महसूस कर रहा है उन्ही बाहों को ये लोग कार डालना चाहते थे ताकि बच्चे की जिंदगी सलामत रहे लेकिन उन्हें क्या पता? खुसरुपूर को वे एक ऐसे कलंग से कलंकित करने पर आमादा थे जिसकी इजाज़त ना तो सभ्य सबाज और ना ही कानून देता है संयोग अच्छा था देश्वा न्यूस के लोगों को इस बात की भनक लगी और देश्वा न्यूस की टीम फोरन मौकाय वार्दात पर पहुँच गई जो सेक निडोश की हत्या होने से बच गई एक मासूम अपने माबाप से बिछडने से बच गया क्योंकि अगर देश्वा की टीम मौके पर नहीं पहुँचती तो शायर दादा पोता आज जिन्दा नहीं होते तो अच्छा लग रहा है ना साब कुछ क्लियर हो गया ठीक अठीक असर बहुत अच्छा विवाज है सुरिया मनाते हैं मैं वो आशिरवाद देते हैं तो ये राजवीर के दादा जी है सुरेश पास्वान जिनके ऊपर चोरी कारोप लगा हुआ था कि बच्चा चुरा करके ले जा रहा है खुसरुपूर रेल्वे स्टेशन का जो महौल था भीड का जो आक्रोश था उससे तो ऐसा ही लग रहा था कि इस बुज़र की हत्या से ही बात खत्म होती हर कोई रोश में हर कोई चिला रहा था तो कोई माने की बात कर रहा था और उन सब की बीच बुढ़ा बाबा, बेबस और लाचार दिख रहे थे वो रो रहे थे, गिर-गिरा रहे थे ये जताने का प्रयास कर रहे थे कि गोड में जो बच्चा है वो कोई और नहीं बलकि उनका पोता है ये अलग बात है उनकी दाढ़ी बढ़ी हुई है शरीर में जुडियां आ गई है वो साथू की तरह दिख रहे हैं पर वो बच्चा चोड नहीं है लेकिन इसकी परवाख किसी थी भीर में शामिल अंगिनत मर्द एक लाचार परदानगी दिखाने की कोशिश में थे इन सब के बीच ये महिला पूरी कहानी की हिरोईन बनी हुई थी क्योंकि इसी महिला ने दावा किया है कि ये साधू बच्चा चोड है बच्चे का पहरन कर ट्रेन में सफर कर रहा है कटीली भौएं कजरारे नैन और फुल टॉप मे लग रही है तभी तो इस महिला के जासे में सैकड़ों लोग फस गए और बुज़ुर्ग की जान लेने पर आमादा हो गए कि जल अंटी हमको बचा लीजिए इसे पकर की चोड़का बचवा हां अंटी हमको बचा लीजिए एतनी बोला फिर नहीं बोला फिर लड़का की वाला लड़का के यहां खुसरूपुर में सोर्म मच गिया उतार रहा था अफिर उसको बोड़ा खोलके निकाला समझे अब महिला शातिर भी उतनी ही निकली तब ही तो जुट का पड़ा पाश होते ही मौके से चंपत हो गई यानि पूरी घटना क्रम का मास्टर माइंड या यू कहें कि बुज़ोर्ग की हत्या करवाने का पूरा शरय अंत्र इस महिला की उपज है ये भी हो सकता है कि बुज़ोर की हत्या के बाद बच्चे को ले भागनी का अिरादा हो तो क्या ऐसे में इस महिला पर पुलिस को आक्शन नहीं लेना चाहिए तो फिर देश्वा पूछता है सवाल इस महिला पर हत्या की कोशिश का मुलकादमा क्यों नहीं दर्ज हो क्योंकि जैसे ही ये महिला बच्चे के अपहारन की लोगों को जूटी कहानी सुनाने लगी तो फिर बुज़र को बच्चा चोड समझ उसकी जान लेने पर आमादा हो गई गनीमत ये रही कि देश्वा न्यूज की टीम मौकाए वार्दात पर पौरन पहुँच गई और जियात्वी टीम भी एक्शन में आ गई ठाना ध्यक्ष की सूजबूज ने देश्वा न्यूज की मुहीम को बल दिया और रिजल्ट आपके सामने है जिस बच्चे के चोड़ी होने की बात हो रही थी वो उस बुज़र का पोता निकला देश्वा न्यूज की टीम तब तक दादा पोते के साथ रही जब तक उनके परिवार के लोग वहां आ नहीं गए और वो सुरक्षित अपने परिवार के पास नहीं पहुँच गए यानि देश्वा न्यूज ने फिर साबित कर दिया सिर्फ खबर दिखाना हमारा मकसर नहीं समाज की सूरत बदलनी चाहिए इसी मुहीम के साथ देश्वा लगतार अग्रसर है और इसी का रिजल्ट है कि इस परिवार का अभिभावग और चिराग दोनों जिन्दा बच सके सिर्फ खबर दिखाना देश्वा न्यूज का मकसर नहीं देश्वा न्यूज पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सबसक्राइब करें साथ ही बेल आउइकन दबाना न भूले